सरकुजा पुलिस दे फिट कॉफ, फिट सिटी अभ्यान की शुरुवात रवीबार से करती है इस अभ्यान की तहट मेरथन दौड का आयोजन किया गया पता दे कि इस आयोजन का मुख्य उद्देशे अधिकारियों, करमचारियों को फिट रखना है इस आयोजन में बच्चे से लेकर बुजर्ग तक को मौका दिया गया था सांथी पुलिस विभाग के अधिकारियों और करमचारियों ने भी इस दौड में शामिल हुए मैरथन दौड का आयोजन गांधी स्टेडियम से होते हुए संगम चौक, रामवंदिर, जैस्थम चौक, महामाया चौक, गुजरी चौक होते हुए गांधी स्टेडियम में समाप्त किया गया जिसकी दूरी पांच किलो मीटर तै की गई थी इस आयोजन में प्रथम और दिफ्तिय आने वाले प्रतिभागियों को शीट दे कर समानित भी किया गया इधर सरगुजा रीच के आईजी अजय यादप ने कहा कि फिट कॉप फिट सिटी अभ्यान के तहत इसकी शुआत की गई है इससे पहले पुलिस विभाग के लिए मील का पत्थर साबित होगा क्योंकि इस भाग तौड की जिनकी में पुलिस विभाग फिटनेस को लेकर ध्यान नहीं दे पाता है साथी आम लोग भी फिटनेस से अच्छूता रहते हैं जिसको देखते हुए सरगुजा एसपी भावना गुपता की लीडर्शिप में ये पहल की शुआत की गई है और आने वाले महीने से ट्रीनर की माध्यम से इसे जोड़ा जाएगा इसमें पुलिस विभाग सहित आम लोगों के लिए भी खुला जाएगा जिससे की फिटनेस को लेकर लोग जावरुक हो सके साथी पुलिस विभाग में भी इसका खासा असर देखने को मिलीगा इसमें यह है कि महीने महीने भर जो पुलिस के लोग है जिनको फिटनेस पे ध्यान दिये जाने की जरूरत है या जिनकी अपनी स्वेक्षा से जो आना चाहते है दोनों कैटेगरी को चूज करके जो पुलिस ने कुछ एक्सपर्ट्स रखे है ट्रेनर्स की टीम रखी है उनको ले करके फिटनेस के बारे में जागरूप करेंगे उनके फिटनेस को सुभारने के लिए प्रयास करेंगे को फिट सिटी का ये आगास किया गया है जिसमें फाइव किलोमेटर रन से इसके शुरुवात की गई है इसका उदेशे यही है कि हमारे जो पुलिस कर्मी है जिस सरा का उनका लाइफ स्टाइल हो जाता है इसके बाद में regular way में उनकी classes held होंगी और उन्हें mental और physical fitness के विशे पर बताया जाएगा उन्हें और fit किया जाएगा और इसको measure किया जाए